Audio Jungle. Audio Jungle.
Hello friends, तो आज मैं आपको बताऊंगा होटल और रेस्टोरेंट में soya chili dry कैसे बनाई जाती है। ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होती है और जब भी आपका कुछ चटपटा स्नैक्स खाने का मन करे तो आप इसको 10 से 15 मिनट में घर पर ईजिली बना सकते हैं। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। यहाँ पे मैंने 100 ग्राम सोया चंक्स ली हैं। सोया चंक्स जो होते हैं बाहर से काफ़ी हार्ड होते हैं, तो इनको सॉफ्ट करना होता है। सबसे पहले सबसे पहले एक बर्तन में पानी को बॉयल कर लीजिए और उसके अंदर सोया चंक्स डाल देंगे। इसके साथ में आपने एक चम्मच नमक ऐड करना है। नमक तो डालते हैं ताकि जब तक ये सॉफ्ट होंगे तब तक इनके अंदर तक नमक अच्छा टेस्ट चला जाए। तो एक बॉयल आने का वेट करेंगे। जैसे बॉयल आ जाएगा गैस की फ्लेम आप बंद कर दीजिए और इनको इसी पानी के अंदर छोड़ दीजिए 10 से 15 मिनट तक। 10 से 15 मिनट में अच्छी तरह से फूल जाएंगे, सॉफ्ट हो जाएंगे। तब तक और तैयारी कर लेते हैं। चिल्ली सोया बनाने के लिए हमें थोड़ी सी सब्जियां भी चाहिए होंगी। एक मैंने बड़ा सा प्याज लिया था, गोल सा प्याज लेना आपने, साथ में तीनों प्रकार की शिमला मिर्ची और तीन मैंने यहाँ पे हरी मिर्च ली है। तो ये जो प्याज है इसको आपने डायमंड कट में काटना है। ये देखिए इस तरह से प्याज को काट लीजिए और थोड़े से बड़े बड़े पीसेस काटने हैं। और जो हरी मिर्ची है उसको भी आपने देखिए इस तरह से लंबा लंबा काट लेना है। आप मिर्ची को बारीक काट के डालना चाहें तो बारीक काट के भी डाल सकते हैं। हरी मिर्च का यूज़ आपने थोड़ा सा ज़्यादा करना है। और जो शिमला मिर्ची है उसको भी देखिए इसी तरह से आप काट लीजिए। अब कई बार हमारे पास रेड येलो शिमला मिर्ची नहीं होती, अगर आपके पास नहीं है तो आप इसको स्किप कर सकते हैं। और ये देखिए 10 मिनट के बाद हमारी जो सोया बड़ी है ना वो अच्छी तरह से फूल चुकी है, अच्छी तरह से इसने पानी को एब्जॉर्ब कर लिया है। अब इसके बाद आपने क्या करना है, इसके बाद आपने इसका जो पानी है इसको हटा देना है। तो सोया चंक्स को आपने छान लेना है। छानने के बाद आप इनको ठंडा कर लीजिए और इसके बाद इनके अंदर जो पानी है ना उसको थोड़ा थोड़ा सा निचोड़ देना है। पूरा निचोड़ना है, थोड़ा थोड़ा निचोड़ दीजिए। अब हम इनको मैरिनेट करेंगे। आधा छोटा चम्मच आपने इसमें नमक डालना है, आधा छोटा चम्मच आप इसमें एरोमेट पाउडर डाल दीजिए, आधा छोटा चम्मच आपने इसमें कूटी काली मिर्च डालनी है और एक छोटा चम्मच भर के आप इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड कीजिए। एक छोटा चम्मच आपने इसमें रेड चिली पेस्ट डालना है। रेड चिली पेस्ट की जगह आप कश्मीरी मिर्च पाउडर का यूज़ भी कर सकते हैं। अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। देखिए चम्मच से तो मिक्स होंगी नहीं, तो इनको अपने हाथ से मिक्स करना है ताकि सारे सोया चंक्स के ऊपर नमक मिर्ची अच्छे से कोट हो जाए। इसके बाद आपने इसके ऊपर ना कॉर्नफ्लावर डालना है। तो ये देखिए, तो कॉर्नफ्लावर जब भी आप सोया चंक्स के ऊपर डालें स्प्रिंकल करके डालना है और अच्छे से आपने मिक्स कर लेना है। फिर इसके बाद थोड़ा सा कॉर्नफ्लावर और डालिए, क्योंकि कॉर्नफ्लावर की कोटिंग जितनी अच्छी होगी ना बाहर से उतना ही अच्छा क्रंच आएगा सोया चंक्स के बाहर से और ऑयल भी अब्जॉर्ब नहीं करेंगी। और ये देखिए अच्छी तरह से मैंने इनको कोट कर लिया है। अभी हम इनको फ्राई करेंगे।
फ्राई करने के लिए ऑयल का टेम्परेचर आपने मीडियम टू हाई रखना है, ज़्यादा लो टेम्परेचर में इनको फ्राई नहीं करना है। ये देखिए ऑयल को गर्म कर लेना है पहले, और जितनी सोया चंक्स एक बार में फ्राई करने के लिए कढ़ाई में आती है ना, उतनी आप एक बार में डाल दीजिए। अब आपने गैस की फ्लेम ना हाई रखनी है। हाई फ्लेम में आपने इनको तीन से चार मिनट तक फ्राई करना है। तीन से चार मिनट में आपकी सोया चंक्स अच्छी तरह से क्रंची हो जाएंगी और जो हमने इनके ऊपर कॉर्नफ्लावर की कोटिंग की है ना, वो भी अच्छी तरह से पक जाएगी। तो ये देखिए हमारी सोया चंक्स जो है अच्छी तरह से फ्राई हो चुकी हैं और अच्छी क्रिस्पी भी हो चुकी हैं। तो इसके बाद आप इसको निकाल के पेपर के ऊपर रख दीजिए ताकि इनके बाद जो एक्स्ट्रा ऑयल लगा होगा पेपर सोक कर ले। अब यहाँ पे मैंने एक स्टेनलेस स्टील की चाइनीज़ बोक ली है और उसमें दो बड़े चम्मच ऑयल ऐड करेंगे। जैसे तेल थोड़ा सा गर्म हो जाए, एक छोटा चम्मच इसमें बारीक कटा हुआ लहसुन ऐड करेंगे, एक छोटा चम्मच इसमें बारीक कटा हुआ अदरक ऐड करेंगे। गैस की फ्लेम आपने मीडियम रखनी है और मीडियम फ्लेम में अदरक और लहसुन को पका लीजिए। जैसे आपका अदरक और लहसुन अच्छी तरह से पक जाए, फिर आपने इसके बाद इसमें बारीक कटा हुआ प्याज ऐड करना है। अब आपने गैस की फ्लेम हाई करनी है और हाई फ्लेम में आपने प्याज को थोड़ी देर पका लेना है। तब तक पकाना है जब तक प्याज का मॉइस्चर है वो ख़त्म ना हो जाए। फिर आपने इसके बाद इसमें हरी मिर्च ऐड कर देनी है। हरी मिर्च को भी अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। मिर्ची आप अपने टेस्ट के अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं। और ये देखिए मिर्ची को पका लिया साथ में। फिर हम इसमें शिमला मिर्च और प्याज भी ऐड कर देंगे जो हमने डाइस काट के रखा था, और इनको भी हाई फ्लेम में आपने 30 से 40 सेकंड तक पका लेना है। इन सब्जियों को ज़्यादा नहीं पकाना चाहिए, इन सब्जियों के अंदर ना क्रंच रहना चाहिए। जब इनको खाते हैं ना कच्ची कच्ची खाने में बहुत ही अच्छी लगती है। फिर आपने एक छोटा चम्मच भर के इसमें चिल्ली पेस्ट ऐड करना है और एक बड़ा चम्मच भर के आपने इसमें डार्क सोया सॉस ऐड करनी है। अगर आपके पास चिल्ली पेस्ट ना हो, आप इसकी जगह रेड चिल्ली सॉस का यूज़ कर सकते हैं। और ये देखिए इन दोनों को मैंने पका लिया थोड़ी देर यहाँ पे। फिर आपने इसमें पानी ऐड करना है, तो लगभग एक कप आप इसके अंदर पानी ऐड कर दीजिए। पानी के यूज़ आपने कम करना है क्योंकि हम ड्राई soya chili बना रहे हैं। अगर आप ग्रेवी में बनाना चाहते हैं पानी ज़्यादा डाल सकते हैं। फिर आपने यहाँ पे एक बड़ा चम्मच टमाटो सॉस ऐड करनी है और इसके साथ में थोड़ा सा विनेगर ऐड करेंगे। तो दो छोटे चम्मच मैंने इसमें विनेगर ऐड किया है। साथ में आपने इसमें आधा छोटा चम्मच नमक ऐड करना है, आधा छोटा चम्मच इसमें एरोमेट पाउडर डालेंगे। अब कई बार घर में एरोमेट पाउडर नहीं होता है, अगर आपके पास नहीं है तो आप इसको स्किप कर सकते हैं। आपने गैस की फ्लेम हाई करनी है। हाई फ्लेम में इन सॉस को भी ना थोड़ी देर सब्जियों के साथ पका लेना है। सब्जियों का जो टेस्ट है वो सॉस के अंदर आ जाएगा। फिर आपने इसमें थोड़ा सा हरा प्याज ऐड करना है और सॉस को थोड़ा सा थिक करने के लिए इसमें थोड़ा सा कॉर्नफ्लावर डालना है पानी में घोल के, बिल्कुल थोड़ा सा, ताकि ये जो हमारी सॉस है थोड़ी थिक हो जाए और जब इसमें हम सोया चंक्स डालें अच्छी कोटिंग आए उनके ऊपर। और लास्ट में आपने इसमें फ्राई किए सोया चंक्स डाल देने हैं। अब आपने गैस की फ्लेम हाई करनी है और हाई फ्लेम में आपने 20 से 30 सेकंड तक सोया चंक्स को ना अच्छी तरह से सॉस के साथ मिक्स कर देना है। और मिक्स करने के बाद आप इनको गर्मा गर्म सर्व कर दीजिए। तो वीडियो अच्छा लगा होगा लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिएगा। Okay friends, thank you.